उधारण 20 यदि कोण A, कोण B वा कोण C त्रिभुच ABC के अंतह कोण हो तो सिध कीजिये की साइन कोष्टक में A धन B बटा दो कोष्टक बन बराबर कॉस C बटा दो यह हमें सिध करना है हल दिया है की A, B वा C त्रिभुच ABC के अंता कोण है तो A धन B धन C बराबर 180 अंश हम जानते है की किसी त्रिभुच के अंता कोणों का योग सदेव 180 अंश होता है कहीं हम C का पक्षांतर बायंपक्ष से दायंपक्ष और कर देंगे तो हमें प्राप्त होंगा A धन B बराबर 180 अंश रिण धन C का पक्षांतर करेंगे तो रिण C इसे हम समी करण एक मानते है पुना हम बायंपक्ष लेते हैं बायंपक्ष में हम जो सिद्ध करना है सिद्ध करने का जो सिद्ध हमें करना है उसका बायंपक्ष है कि A धन B का जो योग है वो हम लिख सकते 180 अंश रिण C A धन B का जो योग है बराबर 180 अंश रिण C है तो हम साइन A धन B के स्थान पे समी करण एक से हम क्या लिखेंगे यहां कोष्टक के अंदर में 180 अंश रिण C बटा दो कोष्टक बन बराबर अब 180 बटा दो और C बटा दो कर लेंगे हम यहां तो साइन कोष्टक में 180 अंश बटा दो रिण C बटा दो कोष्टक बन 180 बटा दो किया है रिण C बटा दो किया है बराबर sin 180 अंश बटा 2 90 अंश रिण c बटा 2 क्योंकि हम जानते हैं कि sin 90 अंश रिण थीटा जो है वो cos थीटा होता है तो हम लिख सकते हैं को cos थीटा के स्थान पे हैं हमारे पास c बटा 2 और यही जो cos c बटा 2 है वो दिये गए प्रश्न का दायापक्ष है तो हम इसे लिख सकते हैं बराबर दायापक्ष तो इस तरह से हमने सिद्ध कर दिया कि दिये गए प्रश्न में sin a धन b बटा 2 बराबर cos c बटा 2 में जब हमने सिद्ध करने के लिए बायापक्ष को लिया था और इसको करते सेवे cos c बटा 2 दायापक्ष प्राप्त किया तो इस तरह से ये प्रश्न हल हुआ यहाई इस सुधारण का हल होगा झाल